Hey guys, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया की number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि डेली सुबह पाँच बजे मंडे टू मंडे अपना सुबह पाँच बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है बारह पंद्रह मिनट का, जिसके अंदर हम लोग कई सारे इंपॉर्टेंट सवाल है जो कि कवर करते हैं। तो कल अपना क्लास नहीं हो पाया था, तो इसलिए आज मैं आप लोगों के लिए कल वाला क्लास है जो कि लेके आया हूँ। और कल मंडे है तो कल से तो हम लोग रेगुलर करने ही वाले हैं। तो चलिए गाइज, आज ग्यारह अप्रैल है वैसे तो, तो आज सुबह के पाँच बज चुके हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण सवाल है। सबसे पहले तो क्वेश्चन ऑफ the day की बात करते हैं। मैंने आपसे पूछा था निम्नलिखित में से कौन ओलंपिक के लिए अर्हता प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला ना, नाविक बन गई है, फर्स्ट इंडियन वुमेन सेलर जिन्होंने क्वालिफाई किया ओलंपिक्स के लिए। आंसर क्या होगा? नेत्रा कुमारन आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। इसके अलावा आपको मालूम है अगर आपको अनअकैडमी पे किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है तो आप घर बैठे अनअकैडमी प्लस ले सकते हैं और घर पे तैयारी कर सकते हैं। बी एच यू टेन या भुवनेश्वर आप लगाइएगा, टेन परसेंट ऑफ आपको मिल जाएगा। U P S C, P C S, defence, banking किसी भी एग्जाम में। और एस एस सी के लिए अभी संकल्प वन थाउजेंड प्लस बैच जो कि अभी लॉन्च हुआ है, जिसके लिए इसके अंदर आप तैयारी करके एस एस सी के एग्जाम में बहुत ज़बरदस्त प्रिपरेशन कर सकते हैं। मेरा भी इसमें बैच है जो कि चल रहा है। और अगर आप एक साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो दो महीने का आपको फ्री मिलता है, है ना। रेफरल कोड आपको मालूम है, यूज़ कर लीजिएगा। अभी कुछ दिनों के लिए ये वाला ऑफर, दो महीने एक्स्ट्रा वाला, तो आज ही ले लीजिएगा। साढ़े चार सौ रुपये पर मंथ के आसपास है जो कि पड़ेगा, तो देख लेना आप। चलिए पहला सवाल, भारत के मुख्य भारत के पुलिस प्रमुखों और किस देश के बीच पहला प्रतिनिधि मंडल स्तरीय आभासी पुलिस प्रमुखों का संवाद आयोजित किया गया है? First delegation level virtual police chief dialogue India की और कौन से कंट्री के बीच में करवाया गया है? ये इंडिया और श्रीलंका के बीच में दोस्तों करवाया गया है। First delegation level virtual police chief dialogue India और श्रीलंका, ठीक है। और हमारी तरफ से आई बी के अरविंद कुमार थे और श्रीलंका के भी वहां पे उनकी तरफ से विक्रमा रत्ने थे जो कि वहां से रिप्रेजेंट कर रहे थे। श्रीलंका की बात करें, प्रेसिडेंट गोटबाया राजपक्षा जी अभी यहाँ पे पी एम है और जयवर्धनापुर है यहाँ पे कैपिटल, रूपी जो है यहाँ पे करेंसी चलती है। आगे बात करते हैं, सरकार ने इस वित्तीय वर्ष में कितनी राशि निवेश करने के लिए योजना बनाई है ताकि हर ग्रामीण घर में नल का जल प्राप्ति सुनिश्चित हो सके? तो हर घर के अंदर जो है वो नलके का पानी आ सके, इसको लेकर दोस्तों एक लाख करोड़ रुपए का अनाउंसमेंट है जो कि सरकार के द्वारा किया गया है टैप वाटर सप्लाई को लेकर। ओके, जल जीवन मिशन की शुरुआत भी करी गई थी दो हज़ार उन्नीस के अंदर, जिसमें भी ये बोला गया था कि पोर्टेबल वाटर है दोस्तों जो कि सबको अवेलेबल करवाया जाएगा। Hundred percent household with water tap connection को लेकर बोला गया ताकि वाटर सिक्योरिटी है जो कि सबको मिलती रहे। जल शक्ति मंत्रालय के अंडर में है और तीन साल जो है आने वाले तीन साल में इसको टारगेट को अचीव करने के लिए बोला है। आपको मालूम है नॉर्मली आपकी सिटी में पानी आता है तो वो एक सौ पच्चीस एक सौ दस लीटर से एक सौ पच्चीस लीटर पर पर्सन पर डे के आसपास है जो कि सप्लाई होती है। समझ गए? तो हमेशा इफेक्टिवली यूज करने की कोशिश क्या करो, जितना पानी आप बिजली आप बचाओगे उतना ही किसी और दूर दराज के एरिया में गांव के अंदर वो अवेलेबल होगा। तो कभी भी वेस्ट मत क्या करो, ये बहुत ही लिमिटेड सोर्सेज होते हैं। शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक जी ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति के कार्यान्वयन के लिए कौन सी पहल शुरू करी है? नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के लिए रमेश जी के द्वारा एक इनिशिएटिव लॉन्च किया गया जिसका नाम है सार्थक। ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। एजुकेशन मिनिस्टर रमेश जी के द्वारा सार्थक है जो कि लॉन्च किया गया है ताकि वो हेल्प करेगा एजुकेशन पॉलिसी को आगे बढ़ाने को लेकर। सार्थक का फुल फॉर्म है student and teacher holistic advancement through quality education. Teacher और स्टूडेंट दोनों का क्या हो, एडवांसमेंट हो क्वालिटी एजुकेशन के थ्रू। ठीक है, चलिए, तो ये यहाँ पे बोला गया रोड मैप दस साल के लिए बनाने को लेकर बोला गया है। निम्नलिखित में से किसे छत्तीसगढ़ सरकार का वीरानी पुरस्कार मिलेगा? वीरानी पुरस्कार किसको दिया जा रहा है? ये दूती चंद को दोस्तों दिया जा रहा है। दूती चंद आपको मालूम है जकार्ता के एशियन गेम्स के सिल्वर मेडलिस्ट रही हंड्रेड दो सौ हंड्रेड मीटर दो सौ टू हंड्रेड मीटर में। छत्तीसगढ़ का यहाँ पे वीरनी अवार्ड से उनको सम्मानित किया गया है, है ना, वीरनी अवार्ड एक्चुअली में इनॉग्रल एडिशन है जो कि किया गया और छत्तीसगढ़ के स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जो भारतीय महिलाएं स्पोर्ट्स में काफी अच्छा परफॉर्म करती है उनको ये दिया जाता है। दो हज़ार उन्नीस के अंदर ये पहली इंडियन वुमेन बनी थी जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में, जो कि इटली में कराए गए थे। समझ रहे हो कि वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में नंबर वन पे आना कितनी बड़ी बात है। गवर्नर यहाँ पे अनुसुईया जी है छत्तीसगढ़ की, भूपेश जी अभी सी एम है, रायपुर यहाँ पे कैपिटल है। वित्त मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वित्त मंत्री दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए प्रत्यक्ष कर संग्रह कितने प्रतिशत की वृद्धि करी गई है? तो direct tax collection, direct tax का मतलब क्या होता है कि जब एक आदमी, एक एक्स करके पर्सन है, मान लो रामलाल है, रामलाल जो सरकार को डायरेक्ट खुद टैक्स देगा, जैसे कि इनकम का देगा, है ना, वेल्थ का देगा, तो ये जब डायरेक्ट डायरेक्टली देगा, प्रॉपर्टी का देगा, तो ये टैक्स क्या बोलते हैं इसको, डायरेक्ट बोलते हैं। लेकिन जब आपने फॉर एग्जाम्पल कोई गाड़ी खरीदी तो गाड़ी वाले को टैक्स दिया, गाड़ी वाला फिर सरकार को देगा, तो ऐसे टैक्स को जो है फिर वो हम लोग इनडायरेक्ट टैक्स कहते हैं, जो कि अभी जी एस टी बन चुका है। समझ गए? तो यहाँ पे पांच प्रतिशत की ग्रोथ है जो कि डायरेक्ट टैक्स के कलेक्शन में इक्कीस बीस बीस इक्कीस में देखने को मिली है। ठीक है, तो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन बीस इक्कीस में nine point four five lakh crore थे और पांच परसेंट में ग्रोथ देखने को मिली है। अभी जो है नाइन पॉइंट जीरो फाइव थे, जीरो फाइव से नाइन पॉइंट फोर फाइव तक है जो कि ये पहुंच चुका है। इसमें corporation tax, personal income tax दोस्तों शामिल है। ठीक है गाइस, चलिए विदेश मंत्रालय में सचिव पर पश्चिम का नाम बताइए जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की खान कार्रवाई और शांति बनाए रखने की खुली बहस को संबोधित किया। सेक्रेटरी वेस्ट कौन है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर में, जिन्होंने यूएन सेक्रेटरी काउंसिल को ओपन डिबेट को लेकर बोला है माइन एक्शन और सस्टेनिंग पीस को लेकर। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो बात करी गई है वो विकास स्वरूप के द्वारा करी गई है। सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। यूएन के सिक्योरिटी काउंसिल को उन्होंने ओपन डिबेट के अंदर जो है वो एड्रेस किया है, जिसमें उन्होंने माइन एक्शन सस्टेनिंग पीस को लेकर बातचीत करी है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पे यूएन की बात करें, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को फॉर्मेशन हुआ, पचास कंट्रीज इसके फाउंडिंग मेंबर थे। चौबीस अक्टूबर को इसलिए यूएन डे भी दोस्तों मनाया जाता है। पांच आपको मालूम है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट है और दस है जो कि नॉन परमानेंट है, जिनका कार्यकाल दो साल का होता है। इंडिया अभी रिसेंटली इसमें मेंबर है जो कि बना है, न्यूयॉर्क के अंदर हेडक्वार्टर है। केंद्र सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रभावी प्रबंधन के लिए पूर्वोत्तर राज्यों को कितनी राशि मंजूर करी है? Effective management of COVID nineteen pandemic के लिए नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को कितना पैसा दिया गया है? रिसेंटली दोस्तों ढाई सौ करोड़ रुपए का अनाउंसमेंट है जो कि किया गया है, ढाई सौ करोड़ रुपए, ओके, ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर सके, हॉस्पिटल हो गए, डिजीज से कोविड नाइन्टीन से लड़ने को लेकर यहाँ पे पैसा दिया गया है। Flood control, rain harvesting, tourism, infrastructure, telecommunication, इन सब में इसको काम में लिया जाएगा। नॉर्थ ईस्ट का मतलब क्या होता है? सेवन सिस्टर आप बेसिकली बोल सकते हो। सेवन सिस्टर कौन से हैं? अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, ओके, मेघालय और आसाम। ये सात राज्य जो है ये सेवन स्टेट, सेवन सिस्टर हम इसको कहते हैं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है बेसिकली। निम्नलिखित में से किसने भारत रू, रूस मैत्री कार रैली दो हज़ार इक्कीस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया? Sorry, India Russia friendship car rally दो हज़ार इक्कीस, तो ये किसके द्वारा फ्लैग ऑफ किया गया है रिसेंटली? ये जितेंद्र सिंह के द्वारा किया गया है। तो डी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। यूनियन मिनिस्टर है स्टेट के जितेंद्र सिंह, उन्होंने India Russia friendship car rally दो हज़ार इक्कीस फ्लैग ऑफ करी। इसको international flagship car rally association के द्वारा ऑर्गेनाइज है जो कि किया गया था। ठीक है गाइस, और रशिया के अंदर है जो कि ये करवाई जाएगी। तो यहाँ पे व्लादिमीर पुतिन वहाँ पे प्रेसिडेंट बने हुए, दिमित्री यहाँ पे सीएम पीएम है, मॉस्को कैपिटल है, करेंसी यहाँ पे रूबल है जो कि चलती है। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने किस राज्य में हंस हीडा गोडा नई रेल लाइन पाइपलाइन है जो कि समर्पित करी है? तो ये जो नई पाइपलाइन दोस्तों डाली गई है ना, ये कहाँ पे डाली गई है? ये आपके झारखंड में डाली गई है। तो सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। Okay guys, cost effective better transportation facility है जो कि ये अवेलेबल करवाएगी। हंस डीहा गोंडा रेल गोदा न्यू रेल लाइन है झारखंड में, इसको अप्रूवल दो हज़ार ग्यारह में मिला था। ऐसे ही छत्तीस रेल प्रोजेक्ट है जो कि झारखंड में एक्सपेक्ट जो है एग्जीक्यूट है जो कि करे जा रहे हैं। हेमंत जी सीएम है, द्रौपदी मुर्मू गवर्नर, रांची है जो कि कैपिटल है।
ई डी बी ने तमिलनाडु में चेन्नई कन्याकुमारी औद्योगिक गलियारे के लिए कितनी राशि है जो कि स्वीकृत करी है? चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के लिए दोस्तों चार सौ चौरासी मिलियन डॉलर है जो कि दिया जा रहा है एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा। ओके गाइस, जो हमारा ईस्ट कोस्ट का जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है ना, उसी का पार्ट है चेन्नई कन्याकुमारी, समझ गए, जो कि वेस्ट बंगाल से तमिलनाडु को कनेक्ट करने के लिए मदद करेगी। टोटल जो है वो पाँच सौ नब्बे किलोमीटर का ही है, इसी का कुछ पार्ट इसको बनाया जा रहा है। ई डी बी की बात करें, अड़सठ कंट्रीज मेंबर है, छियासठ में फॉर्मेशन हुआ, असाकवा इसके प्रेसिडेंट है और फिलिप फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर है। काउंटर टेररिज्म पर ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप की पहली बैठक नई दिल्ली में भारत और किस देश के बीच में आयोजित करी गई थी? First meeting of the joint working group on counter terrorism की बात करें तो दिल्ली और बांग्लादेश के बीच में है दोस्तों, जो कि इसको ऑर्गेनाइज करवाया गया था। सॉरी, बांग्लादेश नहीं है, मालदीव है। सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो ये पहली मीटिंग है जो कि ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप की काउंटर टेररिज्म के ऊपर। एक्चुअली के अंदर अभी हमारे आ, जो है ना मिलिट्री हेड है ना, वो भी गए हुए थे बांग्लादेश के अंदर, तो वहां पर भी टेररिज्म के ऊपर बातचीत हुई है, समझ गया। लेकिन दिल्ली के अंदर यहाँ पे किसके द्वारा करी गई है ये बात हुई है। पहले हम गए थे और अभी दिल्ली के अंदर कराया गया है तो मालदीव के साथ में किया गया है, समझ गया। इसलिए मैंने बांग्लादेश आंसर किया था, लेकिन दिल्ली में की बात करें तो मालदीव के द्वारा इसको किया गया है। प्रेसिडेंट यहाँ पे इब्राहिम सोली है, माले यहाँ पे कैपिटल है, रुपया यहाँ पे करेंसी चलती है। माले जो है वो दो किलोमीटर की है मात्र, ऐसे कि एयरपोर्ट है, एयरपोर्ट से एक ब्रिज बना हुआ है जिसको फ्रेंडशिप ब्रिज कहते हैं, चाइना ने बनाया। और ये छोटा सा एक आइलैंड है, दो किलोमीटर का है, आधे घंटे में आप इस कैपिटल को घूम सकते हैं पैदल पैदल वो भी। एक्चुअली के अंदर इन्होंने क्या किया, मालदीव ने गेम पे खेला कि इनके पास बहुत सारे छोटे छोटे आइलैंड है, सब एक आइलैंड को रिसोर्ट बना दिया और वहां से इनकी टूरिज्म इकोनॉमी के ऊपर ही, टूरिज्म के ऊपर इनकी इकोनॉमी बेस्ड है, वहीं से ये लोग पैसा कमा रहे हैं। आइलैंड तो बहुत सारे हैं और लेकिन इन्होंने छोटे छोटे आइलैंड को एक होटल बना दिया है, सी प्लेन चालू करवा दिए जाने आने के लिए ऐसा। तो हम भी ऐसा कर सकते हैं, लेकिन हमने अभी तक किया नहीं। भारतीय सेना के अधिकारी लेफ्टिनेंट कर्नल का नाम बताइए जिन्होंने सबसे तेज एकल साइकिलिंग के लिए दो Guinness book of world record है जो कि अर्जित करें। दो Guinness book of world record है अकेले साइकिल चलाने को लेकर। भारत पन्नू उनका नाम है, सच में भारत पन्नू नाम है और पूरे भारत के अंदर इन्होंने पूरी दुनिया में रिकॉर्ड बना दिया। मतलब पहले तो लेह से मनाली चार सौ बहत्तर किलोमीटर साइकिल चलाई पैंतीस घंटे के अंदर दो हज़ार बीस में। इतनी बड़ी बात है। लेह से मनाली का जो रास्ता अगर आप साइकिल का देखोगे ना तो गाड़ी भी नहीं चलती वहां पे, गाड़ी को भी मतलब पंद्रह बीस घंटे लग जाते हैं ओके लेह से मनाली जाने में। और यहाँ पे देखिए पैंतीस घंटों में साइकिल लेकर, और बहुत ही मुश्किल वाली रोडें हैं, दोनों तरफ बर्फ आती है, बीच में रोड आती है, तो बहुत मुश्किल होता है ऐसी जगह पे बर्फ वाली पे चलाने को लेकर। और सेकंड रिकॉर्ड जो इन्होंने बनाया वो five nine eight two kilometre five nine four two kilometre long जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल रूट है उसको कवर किया। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल क्या है कि भाई दिल्ली से मुंबई, मुंबई से चेन्नई, चेन्नई से कोलकाता, कोलकाता से दिल्ली, ये जो रूट है ना इसको गोल्डन क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। इसको चौदह दिन में कवर किया है।
ठीक है, रामनाथ कोविंद जी अभी इंडियन आर्मी के चीफ हैं। Eighty five eighteen ninety five में फॉर्मेशन हुआ, दिल्ली में हेडक्वार्टर है। चलिए, इसके अलावा आपको मालूम है अनअकैडमी पे कोई भी एग्जाम की तैयारी के लिए आप बी एच यू टेन या भुवनेश टेन यूज कर सकते हैं, आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। आज मैं आपको मार्च का जो वन लाइनर है वो भी करवा दूंगा। कब करवाऊंगा? दिन में करवाऊंगा, ठीक है। कल से आपके एग्जाम है, मुझे मालूम है। सिलेक्शन बैच स्टार्ट हो रहा है एस एस सी सी जी एल के लिए। सी जी एल की प्रिपरेशन कर लिए तो एस एस सी के सारे एग्जाम की तैयारी आप कर सकते हैं। सारे टीचर की क्लासेस आपको यहाँ पे मिल रही है। एक साल का सब्सक्रिप्शन अगर आप अभी लेते हैं तो दो महीने का आपको फ्री मिल रहा है, ज्वाइन कर लीजिएगा। बी एच यू टेन है जो कि आपको यूज करना है। क्वेश्चन ऑफ the day है, सी आर पी एफ का वेल्लोर डे किस तारीख को मनाया जाता है, ये आपको बताना है। तो ये हो गया आज का आपका सेशन। मिलते हैं गाइस वापस से दिन में एक और इंपॉर्टेंट क्लास के साथ में, वन लाइनर के साथ में। Thank you, good bye and have a nice day.